हेलो फेंट्स वेल्कम टू सड़ी पार्शला में विलाश और आज की लास में वालें इंपोर्टेंट टॉपिक को और यह एससे को टॉपिक होगा जो होगा आपका इंडिया-पाकिस्तान बॉर्डर कंफिक्ट ठीक है काफिश इपोर्टेंट टॉपिक हो सकता है इसके लिए के लिए इसके लिए आप इसको जरूर तयार करेगा और इसी कंप्लीट प्लेइस को देख लिएगा जितने इंपोर्टेंट टॉपिक्स हैं वह सभी आपको इसकी प्लेलिस में मिल जाए इनको आप देखे अच्छे से त्यार करिए इसके साथ सब्सक्राइब आप आपको आपको यहाँपर आपको अच्छे से और आपको समझ में आ जाए कि कि क्या गलतिया रही और आप कैसे इसको इंप्रूफ करो गया राइट और जितने भी प्रीवेट्स हीडियोज है वह सभी आपको मिल जाएंगे इस बैच के इंतरगत और 24-7 जो है आप इन रिकॉर्डेट वीडियो को कभी भी रिवीजन कर सकते हो राइट और गर्ल्स के लि जेना है डिसक्शन में आपको लिंक मिल जाएगा वहां से जाके अब इसको इन्रोल कर सकते हो आपको 10% इसकाउंट भी मिल जाएगा तो डिसकाउंट कोड आपको इसकाउंट को यूज कर सकते हो रही दोस्तों तो चलिए शुरू करते हैं आच्छी क्लास को लेट स्टार् करेंगे मिलो कैसे इस आपको एक्स्प्लेइन करना है देख लेता है तो बाउंडरी इन पॉलिटिकल जोग्राफी इस एन इमेजनरी लाइन बेट्विन तो नेशन सेपरेटिंग दाइमेजनरी राइट्स ओफ वन फ्रॉम दाइमेजनरी राइट्स ओफ अनादर एक है मतल स्टेक्मेंट ओफ फॉलिक्ट ऑफ इमेजनरी राइट्स बेट्विन नेशनस ठीक है मतलब यहां पर यह जो स्टेक्मेंट है यह कि इसकी है अंब्रोज बैस की इसप्रेट्विन करती है इसी तरह आप इसको लिंग करके लिख सकते हो कि कोई भी नए नेशन जो वहोता है है ठीकि किसी existing nation से वो किसी वज़ीज़ से होता है जो इमेज़नी राइट से उन में conflict की वज़े से नीव देवलप होता है यह क्रियेट किया डाता है तो इस तरह से आप इसको जो यह अच्छे तरीके से लिख सकते हो शुरुआत आप बढ़िया तरीके से लिट करते हो चीजों को राइट इसके पर आप राइवलरी बेट्विन इंडिया इन पाकिस्तान एलोंग विद देर बॉर् प्री इंडिपेंडेंस एरा से शुरुआत हो गई थी इसके तीक है मतलब इंडिया पाकिस्तान के बीच में जो रैवल्री है वो प्री इंडिपेंडेंस टाइम से शुरू हो गई थी पाकिस्तान विचिस कार्व आउट फ्रॉम इंडियन स्वाइल ऑन 14 अवस्ट 1947 बाइटि पाकिस्तान जो की कारवाउट किया गया है इंडिया पाकिस्तान में तो इसको जो है पाकिस्तान काउं सकते हो इंडिया पाकिस्तान के बीच में तो इस तरह से आप अब शुरुवात कर सकते हो इंडिया पाकिस्तान के बारे में थोड़ा से आपर डेटेल्स बता सकते हो डेटा दे सकते हो राइट दोस्तो आगे हम लोग मूफ करते हैं बॉडी सेक्शन में यानी जो रेट किलिफ लाइन है वो एक बाउनरी लाइन है किसके बीच पे इंडिया और पाकिस्तान के बीच में बिफोर पार्टीशन बोद दनेबर्स क्लेम कश्मीर विच वॉज रूल बाए अ हिंडू किंग राजा हरी सेंग डिस्पाइट हैं गाविंग 77 परसंट मुस्लिम पॉपलेशन यानी पार्टीशन के पहले क्या था जो नेबर्स थे हमारे वो कश्मीर को क्लेम करते थे जिस इंडिया और पाकिस्तान एंडिमेन एद एन इंडि़िपेंडेंट स्टेट ठीक ही जो सुकुच के रूप में रहना चाहता है but Pakistan's army invaded Kashmir which made Maharaja to seek help from India तीक है लेकिन बाद में क्या हुआ पाकिस्तान के आर्मी ने Kashmir पर invade कर दिया ठीक है आकरम कर दिया जिसकी वज़े से जो है महराजा जो थे हरी सिंग उनको help लेनी पड़ी इंडिया से ठीक है तो अक्टूबर को महराज्य जो चे उन्होंने स्विकार कर लिया इंडिया को एज उन्होंने इंस्ट्रूमेंट ऑफ एसेशन जो है उसको साइन किया राइट आव़र पाकिस्तान व्यू कश्मीर एस एन पार्ट पाकिस्टान अभी भी कश्मी अपना इंटर पार्ट जो है वह मानता है तुह यह पर यह थ्ल बड़ें तरीके से इसके बाद दोस्तों आगे मुद्Õ करते हैं the इंवेडर्स वर ग्रेज़ुली ड्रिवन आउट औफ कश्मीर एक्सेब एट एनी जो इन्वेडर्स से उन्होंने घ्रेज़ुली दीरे-धीरे को उसको नहीं हटा पाए तो उस अपर पाकिस्तान अप्यूपाइट कश्मीर जिसको पियों के भी भी बोलते हैं इंडिया कश्मीर है इंडिया में पीओ के बोलते हैं पाकिस्तान में इसको आजाद कश्मीर बोला जाता है राइट सिस्ट देन डिफेक्टो बॉर्डर्स है बीन अल्टर केशन्स इन पाथ और फ्रेंडली लेशन्स विडिविन बोथ ठीक यानि तभी से जो है जो इन पाकिस्तान का म इस तरह से जो है आप इसकी पूरी हिस्ट्री बता सकते हो बैस तरीके से आप इसको सिंपल लेंग्विज में लिख सकते हो बहुत ज़्यदा डिफिकल्ट करके चीज़ों को बिल्कुल भी नहीं लिखना है राइट सिस्ट फॉर्मेशन इंडिया और पाकिस्तान इन कौन-कौन सी बेसिकली वार्स हुई तो मेजर वार्स हुई 1947 और 1965 में और जबकि एक लिमिटेड वार हुई 1999 में जिसको लोग बोलते हैं कार्गिल वार ठीक है तो यहां पर आप इस तरह से जो है इसके बारे में बता सकते हो बढ़िया तरीके से इसके बाद इनको डिटेल में थोड़ा आपको बताना पड़ेगा क्योंकि केवल बता देने से कि यह वार हुई से काम नहीं चलेगा थोड़ा से डिटेल ने बताना पड़ेगा कि क्यों हूई यह वार्स ठीक है तो यहां पर आप आगे इसी को इलाबरेट करोगी कि दा वार और 1947 वास ड्यू टू द इनिशेटेड वाय पाकिस्तान ठीक है जबकि 1965 की वह जो थी वह ऑपरेशन जिब्राल्टर इनिशेट किया गया था पाकिस्तान दौरा उसकी वजह से लड़ी गए थे तो यह पर आप इन दोनों वास के बारे में शॉर्ट मिन डिटेल से बता सकते हो इसके बाद देखो इ है लॉचिंग अम मिलिटरी मेजर मिलिटरी एन डिप्लोमेटर इउनिट्ट टु ड्राइव ऊट पाकिस्तानी इंफिल्टरेटर इंड्री गाप इंडिया नेस कि में क्या मिलिट्री ओूमेटिक योनित होँए त्हाना की जिससे कि पाकिस्तानी इन्फिल्ट्रेटर्स को वहां से हटाया गया निकाला गया इस तो नेशन शन शना शेर बाउन्टरी विदा टोटल लेंट ऑफ 33323 क्लोमेटर यह आप बता सकते हैं यह टोटल जो है 3323 क्लोमेटर की बाउनरी शेयर करते हैं इस वी टेग जेग जेग्राफिकल पिचर इन्टोर अक्वाउन्ट बोद एर्यास हमाल्या मौन्टेन एंड इंडस रिवर लिए अगार्ड जेग्राफिकल फीचर की बात करें तो दोनों ही टानिया पाकिस्टान दोनों में इंडस रिवर भी आती है इसके साथ ही साथ आप सकते हैं इंडस वाटर प्रीटि कौन जो है जो वाटर है इंडस्वीवर का वो कौन किस तरह से उपयोग करेगा और इसकी ट्रिब्यूटरी से उससे कैसे लेगा तो यहां पर आप इस तरह से जो है बढ़िया तरीके से पूरा डिटेल में बता सकते हो चीजों को बेस्ट तरीके से तो आई होप आपको समझ जा रहा होगा कैसे इसके बाद दोस्तों आगे हम लोग बढ़ते हैं एस रिसेंट अटैक वस पुल्वामा अटैक ऑन 14 फैबरी तूटावन नाइंटीन दा आफ्टमेट ऑप इस एटैक वस क्रैपिंग आर्टिकल 370 & 358 विच रिकॉंस्ट्ट्यूटेट दस्टेट इंट इसके बाद दिया गया तो यह तरह से आफ्टमेट था जो पुल्वाना अटैक है उसकी वजह से राइट तो यहां पर आप काफी अच्छे से डिटेल में बता सकते हो चीजों को लिंक करते हुए इसके बाद देखो आमेंडमेंट ब्रॉट चेंजिस टू लैंड ओनर्शि इसमें कश्मीर में कई सारी चेंजेज हुए जैसे की लैंड ओनर्शिप राइट को लेकर के बदलाव आए साधी सथ प्रफेरेंशियल ट्रीटमेंट फॉर पीपल ऑफ दे स्टेट इंजॉब्स एन एडुकेशन एडुकेशन एंजॉब्स केस में भी बदलाव किये गए ताकि जो है यहां की एकॉनिमी ग्रो कर सके और डेवलाब हो सके है राइट दे यूएस शो देन इंटरस्ट इन इंशोरिंग रीजनल इस्टेबिल्टी प्रेवेंटिंग नियूक्लियर वेपन प्रोलिफिरेशन एंड मैक्सिमाइज इंग पोटेंशियल ओफ नूक्लियर यहां पर आप यहीं बता सकतो यूएस जो एक तरह से इंटरस्ट चो कर रहा है इस चीछ पो लेकर कि कि ताकि रीजनल स्टेबिल्टी बनी रहे साधी साथ नूक्लियर वेपन प्रोलिफिरेशन ना हो और मिनिमाइजिंग पोटेंशन नूक्लियर वार की स्थिति भी ना ब होगे अपने इसाब से कि the countrymen are most affected in any types of conflict on military attacks so it is high time that we must come together and think about human lives and give up border conflicts because life has greater importance than borders यानि किस countrymen के लिए लोग हैं किसी भी देश के उनके लिए सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा यह खराब बात होती है जो conflict हो या military attacks किसी country को लेकर के सबसे ज्यादा बुरा आसर इनी के उपर पड़ता है तो यही सही समय है कि हम सभी को जो है साथ मिल के काम करना चाहिए और human lives पर focus करना चाहिए जो border conflict है उनको give up करने की सोच लेनी चाहिए मतलब border conflict को basically give up कर देना चाहिए लाइफ जाधा इंपोर्टेंस रखती है ना की बॉड़र्स तरह से दोस्तों बैस तरीके से इस टॉपिक को लिख सकते हो और आई खोप आप लोग समझ पा रहे होंगे कि कैसे को लिखना है और एक्जाम में आप कैसे लिखोगे इसको इसी तरह से इस टॉपिक को आप लि यहां पर प्लास सब्सुट्धि असे टॉपिक मिल जाएंगे तो आपको अलग से प्रपायर करने की जोथनी पड़ेगी और 60 प्लस यहां पर प्रेसी रैटिंग इस मिल जाएंगे जिनको आपके लिए त kayदा अल्कुल रहेगी राइनगे सारे टॉपिक को मिलेंगी बुक पॉस्ट मिल जाएंगी एडिशनल 30% मिल जाएगा तो डिस्क्रिप्शन में दोस्तों लिंक दिया गया है वहां से जाके आप डिस्काउंटे रेट्स पे इन बुक्स को ले सकते हो और अपने प्रपरेशन को और बैतर तरीके से कर सकते हो तो आई हो पाची क्लास आप सभी के काफी अधायलफुल रही होगी इसके साथ ही साथ प्रेंट्स आप लोग टेलिग्राम चैनल जॉइन कर लेना अगर आप लोग नहीं हो चैनल पर और यहां पर आपको सारी इंपॉर्णेंट्स और क्लास की नोटिफिकेशन मिल जाएगी ठीए टेलिग्राम ग्रुप का लि लिए इस चैनल को अगर आप में से कोई नहीं है तो अभी के लिए इतना ही नेक्स मिलते एंगली क्लास में थैंक्स वाचिंग